हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे channel hashtag home sweet home में। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी होम डेकोर आइटम्स जो कि मैंने मंगाए हैं Amazon से। दिवाली स्पेशल है, दिवाली आने वाली है तो उससे रिलेटेड मैंने ख़रीदे हैं कुछ डेकोरेटिव आइटम्स जिन्हें मैं शेयर करूंगी आज आपके साथ। देखने में काफ़ी ब्यूटीफुल है और आपने भी अपने घर की क्लीनिंग डेकोरेशन स्टार्ट कर दिए होंगे। तो आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है क्योंकि मैंने जो भी प्रोडक्ट खरीदे हैं सब Amazon से और सारे डेकोरेटिव आइटम्स हैं जिससे आप दिवाली में अपने घर को सजा सकते हैं, खूबसूरत बना सकते हैं। सो प्रोडक्ट की जो भी प्राइस होगी वो मैं अपने स्क्रीन पे शो कर दूंगी। प्रोडक्ट की जो भी बाय लिंक होगी वो मैं, मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहाँ से आके चेक कर लीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छे लगते हैं, प्रोडक्ट को भी पसंद आता है तो थोड़ा सा भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं, पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट मैंने मंगाया है ये ये है एक welcome board, brass का है, क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी है, देखने में भी ये काफ़ी ब्यूटीफुल है, सुंदर है, काफ़ी खूबसूरत है। सो ये है, ये ब्रास का है, मेटल है ये, ठीक है। एक औरत बनी हुई है जो welcome कर रही है, नीचे welcome लिखा हुआ है और यहाँ पे हुक है, यहाँ पे आप हैंग कर सकते हैं। तो आप इसे अपने मेन डोर पे इसे हैंग कर सकते हैं, जहाँ से एंट्रेंस होता है तो वहाँ पे आप इसको ऐसे लगा सकते हैं। देखने में काफ़ी खूबसूरत है, मेटल है ये। या आप कभी या आप किसी को गिफ्ट करना चाहते हैं तो गिफ्ट के लिए भी काफ़ी खूबसूरत है। आप फिनिशिंग दे सकते हैं, फिनिशिंग और डिटेलिंग जो भी है इसकी काफ़ी अच्छी है। सेकेंड पीस मैंने मंगाया है कैंडल होल्डर, और जो कि दो का सेट है, काफ़ी खूबसूरत है, काफ़ी खूबसूरत है देखने में। ये है, ये दो का सेट है। तो यहाँ पे आप अपना कैंडल रख सकते हैं, कैंडल जो जैसे कि जिसे आप जला सकते हैं वो वाली कैंडल, या फिर आप बैटरी ऑपरेटेड कैंडल यहाँ पे रख दीजिए, काफ़ी खूबसूरत लगेगा। और यहाँ पे चेन दी हुई है और ये हुक है जिसे आप इसको वॉल पे आप ऐसे हैंग कर सकते हैं। सो ये मिल जाता है दो का सेट। फर्स्ट आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हैं, इसकी जो फिनिशिंग और ये जो डिटेलिंग है सब कुछ काफ़ी खूबसूरत है और इसको काफ़ी अच्छे से अटैच भी किया गया है। तो इसकी जो फिनिशिंग आप देख सकते हैं अच्छी लग रही है देखने में काफ़ी है। तो ये ऐसे मुझे मिल जाता है दो का सेट। सो दो आप इसे दो कॉर्नर में से ऐसे हैंग कर सकते हैं और देखने में काफ़ी खूबसूरत लगेगा ये। इसकी फिनिशिंग आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी है। ये जो राउंड में सर्कल में इसका जो बेस है वो आयरन बेस है, मतलब मेटल है, मेटल बेस है और इसको कलर किया गया है गोल्डन कलर में, देखने में काफ़ी खूबसूरत है। तो मैं इस पर कैंडल रख के दिखाती हूँ आपको कि देखने कैंडल रखने पे ये कैसा लगता है। सो फ्रेंड्स ये देखिए, सो आप मैंने इसमें भी बैटरी ऑपरेटेड कैंडल लगाई है जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लगी। तो आप इसे वॉल पे टांग दीजिए, हैंग कर दीजिए, काफ़ी अच्छा लुक आएगा ये।
ठीक है, तो इसी तरह आप दोनों में रख दीजिए, देखने में काफ़ी खूबसूरत लगेगा। लग रहा है ना बहुत खूबसूरत। नेक्स्ट मैंने आपको कैंडल होल्डर दिखाया, तो मैं आपको कैंडल भी दिखा देती हूँ। नेक्स्ट मैंने मंगाया है ट्वेंटी फोर पीस का ये tea light set, LED tea light set है, जिसमें ट्वेंटी फोर पीसेस मुझे मिले हैं। और इसकी जो प्लास्टिक की जो क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है। एक्चुअली ये ऐसे ही आया हुआ है, तो मैं इसे पूरा निकाल के कैसे देखूँ, आप ये देखिए ऐसे रखा हुआ है, कायदे से रखा था, बट मैंने इसे निकाल के देखा तो फिर मैंने फ़िलहाल अभी ऐसे ही रख दिया है इसमें। तो ये ट्वेंटी फोर पीसेज हैं। पीछे आपको यहाँ से ऑन करना है और ये जलने लगेगा। सो, इस प्लास्टिक की क्वालिटी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी है। तो एक ये भी एक होना बहुत ज़रूरी है घर के डेकोरेशन के लिए, और ये बच्चों के लिए भी सही है। जैसे कैंडल जलती है तो छोटे बच्चे घर में तो रिस्क रहता है थोड़ा सा उनको जलने वलने का, बट ये देखने में भी अच्छा लगता है लुक, और बच्चे भी से भी सेफ़ रहेंगे, कोई नुकसान नहीं है बच्चों को इससे। ठीक है, सो ये ट्वेंटी फोर पीस का सेट है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, प्लास्टिक। पीछे यहाँ पे बैटरी लगेगी, यहाँ से आपको ऑन ऑफ करना है और आप इसे कहीं भी रख सकते हैं। नेक्स्ट मैंने लिया है उर्ली। ये साइड में आपको मैट, पूरा बेस जो है मेटल है और साइड में आपको फ्लावर मिल जाएंगे बने हुए, मेटल के ही हैं। ये पीछे वायर से तोड़ जोड़ा गया है, इसको अटैच किया गया है और बीच में आप पानी पानी भरेंगे और इसमें फ्लावर्स हो गए या जलती हुई कैंडल्स को आप इसमें फ्लोटिंग कैंडल्स जो होती हैं वो इसमें रख दीजिए और इसे आप टेबल पर रख दीजिए, बहुत खूबसूरत लगता है देखने पे। सो ये है, इसकी जो फिनिशिंग है काफ़ी अच्छी है, काफ़ी खूबसूरत है इसकी फिनिशिंग। आर्टिफिशियल नेक्स्ट मैंने मंगाया है आर्टिफिशियल फ्लोटिंग फ्लावर जो कि लोटस के शेप में है, काफ़ी खूबसूरत है ये। ये क्या है ना, ये आप इसको जैसे कि उर्ली मैंने ली, उसमें अगर पानी डाल के इसको रखेंगे तो ये यहाँ से सिस्टम दे रखा है, ये पानी में आप जैसे डालेंगे तो ये जो है लाइट जो है जल जाएगी, जो कि बहुत खूबसूरत लगेगी देखने में। सो, मैं भी आपको दिखाऊंगी भी इसको करके, ठीक है, जला के दिखाऊंगी ये। सो, ये मैंने दो का सेट लिया है, एक पिंक में है, एक ऑरेंज में है। लोटस है पूरा देखने में, लोटस का पूरा लुक आ रहा है। साइज़ में भी अच्छा है, थोड़ा सा मीडियम साइज़ है तो उसमें आराम से आ जा रहा है देखने में। दो पीस आराम से अच्छे से आ जा रहे हैं, देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लग रहा था। सो ये है।
नेक्स्ट मैंने उर्ली को ही सजाने के लिए मंगाया है और एक फ्लावर का पूरा सेट। नेक्स्ट मैंने मंगाया है फ्लावर का पूरा ही सेट, ये है। इसको भी आप उर्ली में सजा सकते हैं, डेकोरेशन में काफ़ी काम आएगा। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, देखने में भी ये काफ़ी खूबसूरत है। सो ये है फ्लावर, ये 24 पीस है, पूरे 24 पीस का सेट है ये। सो आप एक फ्लावर देखिए कितना खूबसूरत है, ऐसा लग रहा है जैसे रियल के ही लीव्स हैं ये, रियल के ये फ्लावर्स ऐसे लग रहे हैं, इसको ऐसा बनाया गया है, बहुत खूबसूरत लग रहा था, बहुत खूबसूरत है ये। तो इन सब चीज़ों से आप अपने सेंटर टेबल को उर्ली में इसको डाल के लगा सजा सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत लगेगी। या फिर एज अ रंगोली में आप इसको साइड साइड में भी सजा सकते हैं, बहुत अच्छा लगेगा। ये 24 पीस है। नेक्स्ट मैंने मंगाया है ये गार्लैंड, ये मैंने अपने पूजा रूम के बाहर लगा टांगने के लिए लगाया है, अब टांगने के लिए मंगाया है। और उसी शेप में ये बनी हुई है। तो जैसे आप मंदिर के मंदिर के बाहर आप अपने इस तरह का गार्लैंड लगाना चाहते हैं, सो ये है। प्लास्टिक की जो क्वालिटी है अच्छी है, फिनिशिंग भी इसकी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे आपको मिल जाएगा हैंग करने के लिए, सो आप इसको ऐसे हैंग कर सकते हैं। गार्लैंड का काम करेगा, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है ये देखने में। थोड़ा सा कलर मुझे थोड़ा सा कुछ ज़्यादा ही चटक ऑरेंज लग रहा है, बट ठीक है, टांगने पे अच्छा लगेगा। सो ये है। नेक्स्ट मैंने मंगाया है अपने सेंटर टेबल पे मंगा डालने के लिए ये रनर रेड कलर में। नीचे कॉर्नर में आपको मिल जाएंगे दो टैसल, रेड कलर में है। ब्रॉकेट की डिज़ाइनिंग है इसमें दे रखी है, ब्रॉकेट की डिज़ाइनिंग है। और इस कपड़े की जो शाइनिंग फिनिशिंग है काफ़ी अच्छी है। तो आगे आपको ऐसे मिल जाएगा और बैक साइड में आपको प्लेन मिल जाएगा।
ठीक है। सो ये है, ये मैंने मंगाया है रनर, जिसे आप सेंटर टेबल पर अपने डाल सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत लगेगा। त्यौहार में तो वैसे भी ये सारे कलर्स दिवाली पे इस तरह के कलर्स अच्छे लगते हैं, रेड। आई होप आपको आज के वीडियो, आज के प्रोडक्ट अच्छे लगे होंगे। अच्छे लगे हों तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, जाके चेक कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.